तो यह मारा उपो एफ नाइटी नेस इस पर मैं काफी सारे वीडियो बना चुकों हैं काफी सारे वीडियो ओन दवे चैनल पर आने वाली हैं आज के इस वीडियो में बात करेंगे इसके कुछ कमाल के टिपसन ड्रिक्स के बारे में जो कि मैंने अपने प्रिविएस वीडियो में नहीं बताए हैं आज के वीडियो में हम पार्ट टू करने वाले हैं टिप्स औ ट्रिक्स का जहां पर मैं आपको काफी सारे कमाल के उप्षिन्स बताने वाला हूँ जो कि मैंने पार्ट वन में नहीं बता रखी इसके लिए आपको चलना होगा सेटिंग्स के अंदर में बात करेंगे हम आपको चाहिए जिससे की जिनको चश्मा लगा हुए उनको बहुत जादा अच्छे से यह वर्ट देखने मिल जाए और समज में आने लगे उसके लावा एक ऑप्षिन देखने मलता है रिमूव एनिमेशन का अभी यह जो ऑप्षिन है और मुझे बहुत जादा पसंद आत अब अगर अलग अलग चैनल्स होते है तो भाई आवाज डंग से नहीं आती है लेकिन यह वाला जो ऑप्षिन है वो बेसिकली आउडियो को बैलन्स करने के लिए काम आता है इससे आप राइट या लेफ्ट पर कितना जो है टिल्ट करना है वो चीज आप यहापर सेट कर स देखने मिल जाएंगी यह वाला जो सेटिंग है इसके अंदर बेसिकली आपके स्मार्ट फून की जितने भी वाइबरेशन या फिर जितने भी हैप्टिक फीडबाक है उनको आप यहाँ पर सेट कर सकते हो अगर आपको रिंग वाइबरेशन नहीं तो आप यहां से टर्न कर सकते हो नोटिफिकेशन वाइबरेशन भी आंट साथ में यहां पर टच फीडबाक को भी टर्न आउन या टर्न आउफ कर सकते हो काफी सीली जो कि आपके इस तरह की बटन पर आता है और साथ में की बोट पर आता है जो कि बहुत जादा अनॉइंग लगता है मुझे तो इसके लावा यहां पर एक शॉटकट भी बना सकते हो अपने लॉक स्क्रीन पर एकसेसिबिलिटी फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए एक आप्शन आपको यहां पर देखने मिलता है विच इस कालर करेक्शन और यह बेसिकलिए आपके कलर्स को करेक्ट कर देता है मतलब देखने मिल जाते हैं तो इससे कालर इंवर्जन कर सकते हो अगर आप इसको करना जाते हो तो ऑगे मुझे तो यह नॉर्मल ती अच्छे लगते हैं वही समझाते है अगर एक ऑप्शन की बात करो जो की रह गया था विच इस काल्ड कलर अक्सेशिबिलिटी मोड एप कर देती है थोड़े से कलर्स को अन लोगों के लिए बेटर जिनको जो है थोड़ा सा भी कलर ब्राइंडर या फिर ऐसा कुछ फेस होता है तो थोड़ा पीछे आओगे तो आपके यहां पर एक रीसेंट टास्क मेनेजर देखने मिल जाएगा जिससे बेसिकली आपी जित्ती करनेक्शन के बारे में जब भी आपने स्मार्ट फोन में किसी भी पैंडराइब को कनेक्ट करोगे तो वह कनेक्ट होगी ने लेकिन उसके लिए ओटीजी केबल लगती है तो अगर आप चुछ अब पर देक तो थोड़ा आपको बैक आना पड़ेगा एंड उसके बाद आपको यहां बैटरी सेवर्स देखने मिल जाते हैं दो दो अलग अलग एक है जो है पावर सेविंग मोड और यह वाला जो ऑप्शन है काफी एजी ऑप्शन है जैसे कि आप बहुत सारी तरह की ऑप्शन देखते होगे अलग अलग तरह की यूई में इसमें जो है आपकी जो पावर है वो बहुत जादा टाइम तक के लिए सेव हो जाती है यह बिसे के लिए आपको जो ब्राइटनेस उसको कम कर देगा रीसेंट एप्लिकेशन को बंद कर देगा और जो है बैगराउंड नोटिविकेशन वगरा को भी बंद कर देगा बागी एक आपको देखने एसी उप्शन होते हैं जो कि आप बहुत जादा कम टाइम के लिए यूज कर रहे हो तो बहुत जादा अच्छा उप्शन है और इसके अलावा आपको अपना स्पार्ट फोन भूल जाना पड़ेगा और कुछ भी नहीं है इसमें लिटरली आप यह पर पांच शे एप्लिक जो कि आपको देखने मल जाता है विच इस कॉल्ड बैटरी अप मैनेजमेंट तो इससे होता ही है कि किस एप्लिकेशन को कितनी आप बैटरी यूसेज दे रहे हो वह आप यहां से टर्न आफ कर सकते हो काफी जादे इसली सिंगल क्लिक में यहां पर आप फोल ग्राउंड ए आप अप्टिमाइज वह अगर आपको बंद करना है वह आप काफी इसली बंद कर सकते हो एक यह आप आपको देखने मल जाता है मोड बैटरी सेटिंग करके जहां पर आपको एक हाई पर्फोर्मेंस मोट देखने मल जाता है यह ऐसा ऑप्शन नहीं जिससे कि आपको जो ब बैटरी यूसेज को जिससे कि आप जो है बैगराउंड एक्टिविटीज बंद कर सकते हो काफी एजी लिए अपने किसी भी अप्लिकेशन की जिसकी भी आप चाहो आप नाइट चाजिंग भी इनेबल कर सकते हो स्टैंडबाय बैटरी एज कम होगी जल्दी एज नहीं होगी साथ-सात में आप बैटरी पर स्टेटेस बार पर पर से ही शो कर सकते हो तो यह बहुत ज़ा आच्छे ऑप्शंस हैं जो कि आपको देखने मल जाते हैं बैटरी करके और यह वार जो उप्शन है इससे बेसिकली आप पूरे दिन में आपने क्या कर रहा है अपने स्मार्टफोन पे आप यहां पर देख सकते हो काफी एजीले आपको बता अपने देर कौन सा अप्लिकेशन चलाया है और कितनी बार अपने स्मार्टफोन को अनलॉक कर रहा है उसके अलावा यहां पर आप जो है फोकस मोड भी यूस कर सकते हो इससे आप जो भी डिस्ट्राक्शन है अलग अप्लिकेशन के दूरू जैसे भी गेम्स के दूरू वह सारे आप यहां पर इनेबल यह डिसेबल कर सक परिंटल कंट्रोल के अदर में जिनको आप यूस कर सकते हो इसके अलावे भी कही सारे ओप्शेंट्स है जो कि मैंने अपको इस वीडियो में भी नहीं बता पाया फर्स वीडियो और सेकंड वीडियो हो चुके इसके कंपलीट अगर आप चाहते हैं इसका मैं पार्ट 3 बन श्राने में बहुत मैंने लगती है तो लाइक बी करतो इस वाले वीडियो को काम तो कॉमेंट करना मत भूलना अगर आप चाहते हो इस वाले वीडियो का एक पार्ट 3 बाकि इस वीडियो के लिए बस इतना ही और सबसक्राव को आगे भी मैं मिलता रहूंगा अलग-अलग उसके दुरू जाए हिंद फंदे मात्रम